हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। तो जैसा आपको मालूम है कि हम लोग vectors के Previous Year क्वेश्चन कर रहे हैं, वो सारे क्वेश्चंस करने की कोशिश कर रहे हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे पहले मैंने दो वीडियो बना दी है, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है <coughs> अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाइए चेक करिए और देखिए, ठीक है। तो आज उसी सीरीज में आगे बढ़ते हैं। क्या दिया है, if a line makes angle of 90, 135, 45 degree with X Y Z axis respectively, find it is direction cosines. तो अपने को क्या मालूम करना है, उसका डायरेक्शन कोसाइंस मालूम करना है। और ये क्वेश्चन मार्च 2020 में पूछा गया है, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग कंसिडर कर लेते हैं, एज्यूम कर लेते हैं कि consider that that direction cosines direction cosines sines of line are L, M and N, ठीक है। डायरेक्शन कोसाइंस हमने क्या लिया, L, M and N ले लिया, ठीक है। और आपको मालूम होगा कि L किसके इक्वल होता है, बोलो फटाफट। L जो होता है आपका कॉस अल्फा के इक्वल होता है, ठीक है। फिर M जो होता है आपको मालूम है कॉस बीटा के इक्वल होता है, ये किसके इक्वल होता है, कॉस बीटा के। और N जो है आपका ये इक्वल होता है कॉस गामा के इक्वल होता है, ठीक है। ये आपका गामा के इक्वल होता है, ये आपको पता है, ठीक है। और यहाँ पे क्या क्या दिया है अपने को मालूम है। अल्फा हम लोग ले लिए 90, है ना। अल्फा हमारे पास क्या है, 90 है डिग्री। बीटा हमारे पास कितना है देख लो 135, और तीसरा वाला 45, तीसरा जो है आपका गामा है ना, बीटा और गामा, गामा कितना दिया भाई आपका 45 डिग्री, ये आपका 45 डिग्री दिया है। ये तीनों दे दिया गया है ना, ये x के साथ, y के साथ, z के साथ, उसी सीक्वेंस में हमने उसको ले लिया। क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, अब इसकी वैल्यू यहाँ पे पुट कर देना है, तीनों जगह हमको वैल्यू पुट कर देना है। तो सबसे पहले हम लोग लेते हैं L, L जो है हमारे पास क्या है, L हमारे पास है कॉस अल्फा, अल्फा की जगह क्या रखना है, 90 डिग्री रखना है, है ना, 90 डिग्री। और आपको मालूम है कि कॉस 90 कितना होता है, सबको पता है, कॉस 90 जीरो होता है। तो, तो कॉस 90 क्या हो गया, जीरो, यानी कि L कितना आ गया अपने पास, जीरो आ गया, ठीक है। L हमने निकाल लिया जीरो। ये करने के बाद फिर आप क्या निकालोगे, अब आ जाओ कॉस बीटा, है ना, m equal to cos beta. Cos beta कितना हमारे पास, बीटा की वैल्यू 135 है, तो 135 पुट कर दो, 135, ठीक है। अब 135 किससे बनता है आपको मालूम होगा, तो आप बोले सर 135 जो है हमारा बनता है 180 माइनस 45 से, है ना, 180 माइनस 45 से बनता है, है ना। तो 145 माइनस कर दिया आपने जैसे 180 में से, तो कितना आ गया, 135 आ गया। तो ये बना आपका कॉस 45। अब यह माइनस में आएगा कि प्लस में, ये डिपेंड करता है। तो किसमें, सेकंड क्वाड्रेंट में, और सेकंड क्वाड्रेंट में जो होता है कॉस क्या होता है, माइनस होता है, तो यहाँ लग गया आपका माइनस। क्लियर, आपको मालूम है ना, देख लो फिर से बता देता हूँ। ये फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये सेकंड क्वाड्रेंट, ये थर्ड क्वाड्रेंट, ये फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है। इस तरह से हमारा बना होता है। और 180 में से माइनस करोगे 45 तो ये आ गया सेकंड क्वाड्रेंट में। और सेकंड क्वाड्रेंट में सभी को मालूम है, क्या मालूम है भाई बोलो, कि वहाँ पे साइन और कॉसेक जो होता है वो पॉजिटिव होता है, बाकी सारे नेगेटिव होते हैं, इसलिए हमने बना दिया नेगेटिव। और कॉस 45 कितना होता है आपको मालूम है, कॉस 45 इक्वल टू 1 अपॉन रूट टू। तो एम इक्वल टू कितना आ गया हमारे पास, 1 अपॉन रूट टू आ गया। ये हमने एम निकाल लिया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, इतना होने के बाद थर्ड निकालते हैं। थर्ड क्या होगा, देखो थर्ड गामा, तो गामा क्या होगा भाई, गामा क्या लिखोगे, एन वाला, एन वाला हमारे पास गामा रहेगा, कॉस गामा। तो कॉस गामा क्या हो गया अपने पास, ये आपको पता होना चाहिए भाई। कॉस गामा क्या हो गया, 45 है, कॉस गामा मतलब कॉस 45, ये इतना हो गया। तो हमारा एन इक्वल टू आ गया 1 अपॉन रूट टू आ गया, 1 अपॉन रूट टू आ गया, ठीक है। तो हमारा रेशो कितना आ गया तीनों का, तीनों आ गया एल एम एन, ये आ गया 0 minus one upon root two and one upon root two. Sentence बना के लिख सकते हो, है ना। Direction cosines, direction cosines of line, cosines of lines of line are क्या क्या है भाई, 0 0 minus one upon two and one upon two, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलो उसी पैटर्न पे क्वेश्चन और है आपका बुक का, है ना, ये क्वेश्चन भी हम लोग देख लेते हैं। क्लियर, तो ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पिछली बार वो आया था, तो ये भी चांसेस है आ सकता है, तो इंपॉर्टेंट के हिसाब से मैं करा रहा हूँ। If a vector has a direction angles 45 60 degree, If a vector has a direction angles 45 60 degree, find the third direction angle. तो अपने को क्या फाइंड करना है, थर्ड डायरेक्शन एंगल फाइंड करना है। तो कैसे करोगे, सबसे पहले आप क्या ले, यहाँ पे हेयर करके लिखो, अल्फा को क्या ले लो, हम लोग हम लोग ले लेते हैं अल्फा इक्वल टू 45 ले लेते हैं, ठीक है। और बीटा को हम लोग ले लेते हैं 60 डिग्री ले लेते हैं बीटा को, ठीक है। बीटा हमने 60 डिग्री ले लिया, ये हो गया क्लियर, ठीक है। अब मुझे ये बताइए, find the third direction angle, third direction angle अपने को मालूम करना है, यानी कि अपने को गामा जो है, ये वाला पार्ट जो है गामा, आपको गामा मालूम करना है, ये मालूम करना है, ठीक है। तो अपने पास एक फॉर्मूला है, क्या फॉर्मूला है आप लोगों को मालूम होगा, ठीक है। क्या है फॉर्मूला भाई बताइए मुझे फटाफट। क्या होता है कि कॉस अल्फा स्क्वायर है ना, cos square alpha cos square beta beta plus cos square gamma जो इक्वल होता है किसके, वन के इक्वल होता है, ये सबको मालूम है, है ना। आप सबकी वैल्यू पुट कर दो फटाफट। अल्फा कितना है हमारे पास 45, तो कॉस 45 स्क्वायर पहला वाला हो गया। कॉस बीटा कितना है 60, तो ये हो गया कॉस 60 स्क्वायर हो गया। और ये जो थर्ड वाला अपने को क्या करना है, मालूम करना है, तो इसको ऐसे ही रखो इक्वल टू वन। अब मुझे बताइए कॉस 45 कितना होता है, वन अपॉन रूट टू होता है, सबको मालूम है। तो यहाँ पे लिखोगे वन अपॉन रूट टू इसका स्क्वायर। कॉस सिक्सटी कितना होता है तो आपको मालूम है, कॉस सिक्सटी जो होता है हमारा वन अपॉन टू होता है, है ना। कॉस सिक्सटी कितना होता है वन अपॉन रूट टू, तो इसका स्क्वायर। थर्ड वाला जो है कॉस स्क्वायर वैसे लिखो आप, है ना, तो कॉस स्क्वायर आपने वैसे लिख दिया, वन हो गया। अब देखो भाई क्या करोगे, ब्रैकेट ओपन करोगे तो वन अपॉन रूट टू का स्क्वायर कितना होता है ये आपको मालूम होना चाहिए, ये होता है आपका टू हो जाएगा। इसका कितना हो जाएगा वन अपॉन फोर हो जाएगा। One upon root two square करोगे तो क्या होगा, वन अपॉन रूट टू हो जाएगा, ठीक है। रूट टू रूट टू का मल्टीप्लाई होगा, रूट टू रूट टू का मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा, वन अपॉन रूट फोर हो जाएगा। और रूट फोर किसके इक्वल होता है, टू के इक्वल होता है, तो डायरेक्ट मैंने टू लिख दिया। चलो अब क्या होगा यहाँ पे आगे, कॉस स्क्वायर जो है आपका गामा है, ये आपने गामा लिखा वन। फिर उसके बाद यहाँ पे क्या करोगे आप, ये देखो नीचे का मैं सेम कर सकता हूँ, तो सेम बनाने के लिए क्या करूँगा, ऊपर और नीचे दो से मल्टीप्लाई कर दूंगा, है ना। डेनोमीटर सेम बनाने के लिए मैं क्या करूँगा, ऊपर टू से नीचे टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो क्या हो जाएगा ये, ये ऊपर आ जाएगा टू, है ना, वन, और यहाँ हो गया four four plus cos square वन। अब जब डेनोमीटर सेम है तो न्यूमरेटर को क्या करोगे, प्लस करोगे, क्योंकि यहाँ प्लस दिया है तो थ्री अपॉन फोर हो गया, और डेनोमीटर को वन टाइम लिखा जाएगा तो ये लिख दिया आपने, ये cos square one, three upon four उधर जाएगा तो उस तरफ लेके चले जाओ, तो ये हो जाएगा आपका one minus three upon four. Cross multiply करो तो क्या हो जाएगा, फोर माइनस वन, है ना, ये हो जाएगा four minus one upon four, ठीक है ना। क्रॉस मल्टीप्लाई हुआ, फोर ऊपर गया तो फोर में से थ्री गया तो कितना आ गया, वन अपॉन फोर आ जाएगा, ये आ गया वन अपॉन फोर आ गया आपका, ठीक है। अब उसके बाद देखो टेकिंग स्क्वायर रूट करोगे, जब टेकिंग स्क्वायर रूट करोगे, यहाँ पे लिखता हूँ taking square root, square root, जैसे आप स्क्वायर रूट करोगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा cos alpha cos gamma one upon two. अब दो चीज़ में आंसर आएगा, एक में आएगा प्लस में, एक आएगा माइनस में, ठीक है। अब दो आंसर आ जाएगा, तो पहला वाला आंसर जो है उसको सॉल्व करेंगे, फिर दूसरा वाला करेंगे। तो मैं कहाँ सॉल्व करूँ, हम्म, यहाँ सॉल्व करता हूँ स्पेस पे, ओके, यहाँ पे सॉल्व करते हैं हम लोग, यहाँ पे जगह बचाओ, दोनों ही है। पहला कॉस जो है आपका गामा वन अपॉइंट टू, पहले प्लस वाला ले लेता हूँ मैं एक बार, और एक बार हमको क्या लेना है माइनस वाला, तो वो भी ले लेता हूँ, कॉस गामा जो one minus one upon two हो गया। सिंस मैं लिख सकता हूँ कॉस सिक्सटी के इक्वल होता है वन अपॉइंट टू होता है, ठीक है। तो हम लोग बोल सकते हैं देयरफॉर गामा जो हो जाएगा इक्वल किसके हो जाएगा, सिक्सटी के इक्वल हो जाएगा। ये पहला क्लियर हो गया आपका, तो ये गामा निकल के आ गया, ठीक है। अब देखो ये माइनस हटाना है, तो माइनस कैसे हटाओगे, तो ये आपको मालूम होगा यहाँ पे आपको क्वाड्रेंट का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो क्वाड्रेंट का कैसे इस्तेमाल करोगे मुझे बताओ। तो सबसे पहले आपको ये लिखना पड़ेगा कि भाई ये जो है ना कॉस माइनस, अब कॉस फोर्टी फाइव कब होता है, तो आपको मालूम होगा कि कॉस जो होता है माइनस वन अपॉइंट टू किसके इक्वल होता है, कॉस फोर्टी फाइव के इक्वल होता है। तो यहाँ लिख सकता हूँ cos forty five, sorry cos sixty लिख सकता हूँ, कितना है कॉस सिक्सटी लिख दिया हमने, इतना हो गया। वन अपॉइंट टू की जगह ये भी लाया था आपने ना, उसी तरह कॉस सिक्सटी लिख दिया, बट यहाँ माइनस हटाने का है कॉस गामा, ये कॉस के जगह हम लोग लिख सकते हैं कॉस सिक्सटी के जगह वन एटी माइनस सिक्सटी, 180 माइनस सिक्सटी क्यों लिया, इसको समझना। देखो ये सेकंड क्वाड्रेंट में होगा तभी ये माइनस होगा, है ना, सेकंड क्वाड्रेंट में होगा तभी ये क्या होगा, माइनस होगा, तो ये अपने को प्लस करना है, ये हो जाएगा प्लस, ठीक है, ये प्लस रहा होगा। अब सेकंड क्वाड्रेंट की वजह से क्या हो गया होगा, ये प्लस जो होगा माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा। आपको मालूम इस तरह लिखा रहता है तो क्या आता है, ये बनता है, आपको पता होगा ना अच्छे से। ये लिखा रहता है तो क्या बनता है, ये बनता है। और इसका इस्तेमाल भी हमने किया, इससे पहले वाले क्वेश्चन में हमने इस्तेमाल किया था, याद है ये जो क्वेश्चन किया था हमने, तो इसके अंदर इस्तेमाल किया था। यहाँ पर सेम चीज़ वहाँ पे भी है, ये देखो, ये गौर से देख लो, वन एटी माइनस फोर्टी फाइव तो सीधा माइनस बन गया। अब उसके अंदर क्या हो रहा है, इसका रिवर्स हो रहा है, इसका रिवर्स हो रहा है, तो ये हो गया आपका, देखो वन एटी माइनस सिक्सटी हो गया, तो किसके इक्वल होगा, इसके इक्वल होगा, यानी इसको ये लिखा जा सकता है। बट इसको इसमें ना लिखते हुए हम लोग क्या लिखेंगे, हम लोग लिखेंगे पाई वाले फॉर्म में। किसमें लिखेंगे, पाई के फॉर्म में लिखना है हमको इसको, ठीक है। देखो ये आपको रेडियन फॉर्म में लिखना है, तो ये पार्ट ये नहीं लिखना है, ठीक है, इसको रेडियन फॉर्म में लिखना है, यानी कि आपको इस तरह से लिखना है, कॉस पाई, है ना, वन एटी कितना होता है, पाई के इक्वल होता है, पाई माइनस सिक्सटी लिखना है। सिक्सटी कितना होता है, सिक्सटी किसके इक्वल होता है, तो सिक्सटी मालूम होगा आपको पाई अपॉन थ्री के इक्वल होता है, है ना। सिक्सटी किसके इक्वल होता है, पाई अपॉन थ्री के इक्वल होता है, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो क्या होगा, ये क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व करता हूँ मैं इधर पे, pi pi minus three, three pi, three का क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे थ्री पाई हो जाएगा। थ्री पाई में से हम लोग क्या करेंगे, पाई को माइनस कर देंगे तो बचेगा आपका टू पाई डिवाइड बाय थ्री। क्या बचेगा, टू पाई डिवाइड बाय थ्री। तो यहाँ पे लिखोगे टू पाई डिवाइड बाय थ्री हो गया, तो ये आपका निकल के आ गया। तो ये कॉस वाला क्या आ गया, कॉस की वैल्यू, कॉस जो है ये आ गया। तो हम लोग बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं भाई, तो ये जो है आपका गामा, गामा किसके इक्वल होगा, यहाँ पे इसके इक्वल होगा, टू पाई अपॉन थ्री के इक्वल होगा। तो पहला वाला जो है ये भी आपको किस में लिखना है, इस फॉर्म में लिखना है, यानी यहाँ पे भी आपको लिखो पाई अपॉन थ्री लिखो, यहाँ भी आपको लिखना है रेडियन फॉर्म में पाई अपॉन थ्री में। तो एक बार ये आया और सेकंड टाइम में कितना आया, ये आ गया टू पाई अपॉन थ्री। तो आपके दो आंसर आए, पहला वाला आंसर ये, दूसरा वाला आंसर ये आया। क्लियर हो गया, स्क्रीनशॉट ले लो, फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलो उसी टाइप के क्वेश्चन और मैंने लाया हूँ, है ना, वो क्वेश्चन को करके देखते हैं। क्लियर, अब क्या दिया, if a line has a direction ratios, direction ratios दिया ये आपका, और क्या बोला, find it is direction cosines. आपको डायरेक्शन कोसाइंस फाइंड करना है। तो क्या करोगे, हम लोग ले लेते हैं, कंसीडर that लिखते हैं, कंसीडर that Direction cosines, cosines of line are क्या क्या लेते हैं, L M, L M and N, ठीक है ना, एल एम और एन ले लिया हमने। और यहाँ पे डायरेक्शन रेशोस क्या है, तो डायरेक्शन रेशो दिया अपने पास, तो डायरेक्शन रेशो क्या है, ए को ले लेते हैं, ए ले लेते हैं फोर, और बी ले लेते हैं हम लोग माइनस ट्वेल्व, बी को क्या लिया बाय माइनस ट्वेल्व, और सी जो हम लोग ले लेते हैं एटीन, सी हमने क्या लेना है, सी को एटीन लेना है, तो यहाँ पे सी एटीन हो गया अपना, क्लियर हो गया। अब इसका एक फॉर्मूला होता है जो आपको मालूम होना चाहिए। क्या फॉर्मूला होता है, सबके लिए होता है। तो सबसे पहले एल के लिए फॉर्मूला देख लेते हैं। एल क्या होगा आपको मालूम है, एल जो होगा A upon under root A square plus B square plus C square, ये है। इसी तरह जो बी के बाद बी वाला भी वैसे ही है, है ना, बी का निकालोगे, एल यानी कि एम का निकालोगे, फिर एम के बाद क्या निकालोगे, एन का निकालोगे। तो वैल्यू पुट कर दो फटाफट सबका। तो यहाँ पे वैल्यू पुट करोगे, ए कितना है फोर, ए स्क्वायर मतलब फोर का स्क्वायर, ये हो गया आपका फोर का स्क्वायर। फिर बी कितना है माइनस ट्वेल्व, माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर, सी कितना है एटीन, एटीन का स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया आपका। अब स्क्वायर कर लो फटाफट आप, तो यहाँ पे हो जाएगा एल फोर अपनी जगह है, फिर आपका फोर का स्क्वायर कितना हो गया सिक्सटीन, सिक्सटीन के बाद बारह का स्क्वायर कितना होता है वन फोर्टी फोर, फिर उसके बाद अठारह का स्क्वायर है ना कितना हो गया थ्री ट्वेंटी फोर, ये हो गया। अब तीनों को क्या करो, ऐड कर लो, प्लस कर दो, ठीक है। तो तीनों को प्लस करोगे तो ये दोनों ऐड कर दिया, कितना आ गया, ये दोनों एक सौ साठ हो गया, ये कितना है थ्री ट्वेंटी फोर है ना, ये दोनों को ऐड किया तो कितना आया वन साठ आ गया ना। अब तीनों को ऐड किया फोर आ गया, सिक्स टू एट आ गया, थ्री वन फोर हो गया, फोर एटी फोर आ गया, क्लियर। तो यहाँ पे क्या लिखोगे आप फोर एटी फोर, तो फोर एटी फोर हो गया आपका। और फोर एटी फोर किसके इक्वल होता है आपको मालूम होना चाहिए, जो हमारा फोर एटी फोर होता है ये किसका स्क्वायर है भाई, किसका स्क्वायर है फोर एटी फोर, तो फोर एटी फोर जैसे ट्वेंटी फाइव का कितना है सिक्स ट्वेंटी फाइव, फिर उसके बाद ट्वेंटी फाइव के नीचे क्या आता है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का कितना है फाइव ट्वेंटी है ना, फाइव सेवेंटी सिक्स है, फाइव सेवेंटी सिक्स है, और ये कितना आएगा फाइव सेवेंटी सिक्स, ट्वेंटी टू का, ये किसका स्क्वायर है ट्वेंटी टू का स्क्वायर है ये, ठीक है। तो ये ट्वेंटी टू हो गया आपका। अब उसके आगे करो, टू से डिवाइड कर दो, हो जाएगा टू, ये हो जाएगा इलेवन। तो हमारा एल कितना निकल के आया, एल हमारा निकल के आ गया टू अपॉन इलेवन। इस तरह से हमने एल निकाल लिया हमारा, ठीक है, हमने क्या निकाला, एल निकाल लिया, ओके। अब आगे बढ़ते हैं, एल निकालने के बाद ये हो गया आपका। फिर आगे बढ़ो, अब आपको m निकालना है, ठीक है। M का फॉर्मूला वैसे ही है, लिखो m इक्वल टू क्या होगा, a की जगह यहाँ पे b आएगा, under root a square plus b square plus c square, है ना, ये लिखना है, ठीक है। अब b की वैल्यू कितनी है, b की वैल्यू कितनी आएगी बताओ फटाफट। तो b की वैल्यू हमारे पास कितना दिया भाई, b की वैल्यू यहाँ पे है ना, b माइनस ट्वेल्व होगा, तो यहाँ ऊपर लिखो माइनस ट्वेल्व, ये हो गया माइनस ट्वेल्व। और नीचे क्या लिखोगे, जैसा आपको मालूम है पूरा का पूरा वैसे ही लिखो, four square plus minus twelve square eighteen square, ये आपने लिख दिया। और ये किसके इक्वल है, सीधा हमने देखा कि ये फोर एटी फोर के बाद सीधा क्या बन जा रहा है, ट्वेंटी टू बन जा रहा है, तो मैं लिख सकता हूँ direct minus twelve divide by twenty two, है ना, ट्वेंटी टू बन रहा था तो लिख दिया हमने। अब ये देखो टू से डिवाइड होगा, करो टू से डिवाइड, तो क्या आ गया, ये सिक्स आ गया, और ये कितना आ गया, इलेवन आ गया, ठीक है। तो m कितना आ गया हमारे पास, ये हमारा m की वैल्यू आ गई। तो हमारी m की वैल्यू कितनी आई, माइनस सिक्स अपॉन इलेवन, ये m की वैल्यू आई। इसी तरह अब मालूम करो आप n की वैल्यू, है ना, n की वैल्यू फाइंड कर लो आप। तो n की वैल्यू कैसे फाइंड करोगे, सेम फार्मूला ऐसी है, c आ गया, c divide by under root a square plus b square plus c square, same formula है। देखो इस बार c आ गया, एन सी के इक्वल चलेगा, और नीचे क्या है, सेम टू सेम वैसी कॉपी करना आपको, ठीक है। अब नीचे कॉपी करोगे तो वैल्यू पुट कर दो आप, क्या क्या आएगा वैल्यू, फटाफट बोलो। ऊपर क्या सी, सी कितना दिया एटीन, तो लिख दिया हमने एटीन, और नीचे क्या आएगा, ए की वैल्यू कितनी है, जो पहले दिया तो वैसे ही लिखो, ए की वैल्यू हमारे पास फोर था, यहाँ पे क्या है फोर है, फोर का स्क्वायर, फिर उसके बाद माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर, फिर उसके बाद क्या है एटीन का स्क्वायर, ये लिख दिया। अब एटीन आ गया ऊपर, और नीचे क्या आ जाएगा तुम्हारा, सीधा ट्वेंटी टू आ जाएगा, ट्वेंटी टू लिख दिया हमने, ठीक है। अब दोनों कट हो गया, कैंसिल हो गया, किससे कैंसिल हो जाएगा, टू से कैंसिल कर दो, टू नाइन जा और टू इलेवन जा हो गया, तो n कितना आ गया हमारे पास नाइन अपॉन इलेवन, तो ये हमारे पास n भी आ गया। तो तीनों हमने मालूम कर लिया, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो, फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।